जये शनिदेव मित्रों मैं सचिंशरमा आपकर अपने शैनल पर स्वागत करता हूँ शनिदेव से प्रातना करता हूँ कि आप सभी लोगों को अपना अशिरवात ब्रदान करें और आप सभी लोगों की मनोगामना पूरन करें मई के महीने में मंगल देव, सूरे देव और शुक्र देव का बहुत ही महतवपून राशी परिवर्तन है जो कि आप लोगों के लिए अत्यांत महतवपून रहेगा और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इन सभी महतवपून राशी परिवर्तन का आपके जीवन पर क्या परभाव पढ़ सकता है तो यदि आप अगले महीने अपने वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं और अपने प्रशनों के उत्तर चल्दी चाहते हैं तो इस वीडियो को अधिक सधिक लाइक करें जिससे आपको भी लाव हो सकी और अधिक सधिक लोगों तक ही वीडियो पहो सकी हम इस वीडियो में सिर्फ विर्शब लगन के जातकों के लिए मई 2022 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे देगे इस वीडियो के लग-लग section में हम चर्चा करेंगे आपके career संबंदित मई का महिना कैसा रहेगा आपके finance संबंदित मई का महिना कैसा रहेगा आपके romance संबंदित मई का महिना कैसा रहेगा आपके family संबंदित मई का महिना कैसा रहेगा आपके स्वास्ते संबंदित मई का महीना कैसा रहेगा आपको किस रंग के वस्त और किस दिन धारन करने से लाब हो सकता है और किस दिन आपको किस रंग के वस्त धारन नहीं करने है और रंत में हम चर्चा करेंगे उन वहतवपूर्ण उपायों की जिने माई के महीने में करने से आपको लाब प्राप्त होगा तो यदि आपके कुड़ली के पर्थम भाव में दो नमबर लिखा है और उसके साथ उसी भाव में LA लिखा है जैसा कि आप देख रहे हैं और यदि आप अपने कुड़ली हिंदी में देख रहे हैं आपकी कुंडली को जिस प्रकार दिखे की जैसा आप देख रहे हैं वरतमान समय में राहू और सूरेदेव आपकी कुंडली के बारवे भाव में हैं केतु आपकी कुंडली के छटे भाव में हैं मंगल देव शरीदेव की यूति आपकी कुंडली के दशम भाव में हैं गुरू आपी कुंडली के ग्यारवे भाहों है, तो चलिए चर्चा करते हैं कि इन सभी के रहों का आपके कैरियर पर क्या परभाव पड़ सकता है, देगे इस समय में सूरे देव राओ की यूति के कारण आपी कुंडली में ग्रहन दूश बना हुआ है, जिसके कारण आपको किसी प्रकार का कोई अपरत्याशित लाब मिल सकता है, यदि आप प्रोपर्टी डीलर हैं, तो इस समय में आपके कारे सुलजते भी दिखाए देंगे, यदि आपके बिजनस में किसी प्रकार का कोई बादा चल रहे है, किसी प्रकार कोई रुकावटे बनी हुई है, तो व में आपको किसी परकार की मानसिक्तनाओं में फसा सकता है इस समय आपको इस बात का विशेध ध्यान रखना होगा कि किसी परकार के लड़ाई जगडे से स्वयम को दूर रखें अन्यता ये समय आपको कानूनी समस्य में भी डाल सकता है इस समय में ऐसे जातकों को कुछ अक्समात लाब मिल सकता है जो लोग विदेश जाना चाहते हैं जो लोग विदेश में नौकरी ढूंड रहे हैं वर्दमान समय में गुरू आपकी कुंडली के 11 भाव में है जहां से गुरू की दृष्टिया आपकी कुंडली के पंचम भाव पर तीसरे भाव पर और कुंडली के सब्तम भाव पर हुई यह समय आपकी सोच में एक स्थिरता परदान करेगा यदि आपका मस्तिष्क किसी परकार की हलचल में फसा हुआ था आपके मस्तिष्क में कुछ उताव चड़ाव बने हुए थे मस्तिष्क में हलचल बनी हुई थी तो किसी परकार की अस्थिरता यदि आपके दिमाग में चल रही थी पिछले कुछ वर्षों में तो वो यहां कम होती दिखाई देगी आप में एक सकार अत्मक उर्जा का परवाह होगा पिछले कुछ समय से यदि आपका भागय आपका साथ नहीं दे रहा था तो उसमें आपको सकारात मकफल देखने को मिलेंगे आपका भागय आपका साधिता दिखाई देगा आपके रुके हुए कारे पुने अपरारम होते दिखाई देंगे यह समय ऐसे जात्कों को कुछ शुपफल दे सकता है जो जातक एजूकेशन के कार्रे से जुड़े हैं जो जातक किसी परकार के एनलिसिस के कार्रे में हैं जो जातक शोद अर्थात रिसर्च जैसे कार्यों में है जो जातक सौफ्ट्वेर डेवलोप्मेंट जैसे कार्यों में है ये समय विद्यारतियों के लिए भी अत्यांत भहत पूर्ण समय रहेगा आपके एकागरता में वृद्धी होगे जो लोग वाहन खरीदना चाहते हैं ऐसे जातकों को अत्यांत शुबफल मिलते दिखाए देंगे इस समय शनी देव आपके कुंडली के दशम भाव में अपनी मूल तिरकोन राशी में है जो आप लोगों के लिए अत्यांत महत्रपुन गोचा रहेगा क्योंकि इस समय में शनी देव की दिरिष्टे आपकी कुंडली के बारवें भाव पर चौत्छे भाव पर और सब्तम भाव पर होगी शनी देव एक मातर ऐसे ग्रह होते हैं जो कुंडली में राहू और केतु के नकारात्मक प्रभाव को कम करने में आपकी साहता करते हैं शनी देव का ये गोचर आपकी कुंडली के दशन भाव में 6-5 महापुरुष योकंड मन करेगा जो की आपकी कुंडली में 30 वर्ष पषचाता है तो ये समय और आने वाले कुछ वर्ष आपके कैरियर को लेकर आपके विवसाय को लेकर अत्यंत महतपून वर्ष रहेंगे ये समय आपके कार्रे को लेकर आपकी नोकरी को लेकर बहुत शुप समय है इस समय आप किसी इभी परकार के नए कार्य को करने में सक्षम भी रह सकते ही यहाँ आप किसी परकार के छोटे से छोटे आफसर को ना छोड़े क्योंकि किसी परकार का छोटा आफसर आपको कुछ बड़ी उपलब्धियां अपने आने वाले जीवन में दिलवा सकता है कुंडली के लगन भाव में होगा जिसके कारण गरहन दोश आपकी कुंडली से समापत होगा ये समय आपके सोभाव को थोड़ा अडियल बना सकता है ये समय आपको उच्छ पदा दिकारीयों के साथ आपकी पहचान भी बढ़ा सकता है जो लोग राजनीती में जो लोग पब इस समय में शुक्रदेव मीन राशी में हैं जिसके कारण आपको आपकी मेहनत के कुछ अक्समात फल भी मिल सकते हैं इसका आपकी फैमिल लाइफ पर क्या पर भाव पड़ेगा इस पर हम अपने फैमिली रेटर सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे 25 से 31 मई तक का समय आपकी कुछ इस परकार दिखे की जैसा आप देख रहे हैं इस समय में मंगल देव का गोचर आपकी कुण्डली के दशम भाव से आपकी कुण्डली के 11 भाव में होगा और शुक्र देव का गोचर आपकी कुण्डली के 11 भाव से आपकी कुण्डली के 12 भाव में होगा जहां रा रंप कर सकते हैं ये समय ऐसे जातकों को कुछ शुइ जूब आउसर दे सकता है जो जातक कौस्मेटिक से संबंदित आर्टिफिशल जूलरी से संबंदित केमिकल से संबंदित किसी प्रकार का कोई IMPORT EXPORTS का कार्य करते हैं आप यदि विदेश में हैं तो किसी परकार के लड़ाई जगडे में आप पढ़ सकते हैं थोड़ा साफदान रहें तो यह था आप ए केरियर सम्बंदित मई का महीना कैसा रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आपकी स्वास्ते सम्बंदित मई का महीना कैसा रहेगा एक से दस मही और 21 से 31 मही तक का समय ऐसे जात्कों को सावधान रहना होगा जिने नीन आने में समस्य हो सकती है जिने नसों में दर्द रहता है तो इस परकार की समस्य आपको अधिक परिशानी में डाल सकती है 14-16 माई और 18-21 माई तक का समय आपको बहुत अदिक सावधान रहना होगा यहां आपको नीद आने में समस्या हो सकती है यहां आपको बेचैनी महसूस हो सकती है जिसके कारण आपका मान सिकता ना हो बहुत अदिक बढ़ सकता है आप मेरिटिशन अवश्य करें आपको लाब मिलेगा तो यह था आपके स्वास्ते संबंदित चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आपके फाइनस संबंदित यह समय कैसा रहेगा एक से सतरा मही तक का समय आपके फाइनस में आपके वित में सुधार होता दिखाई देगा आपके फाइनस में वृद्धी होगी यह समय आपके फाइनस के लिए आपके वित के लिए सकारात मुक्समें रहेगा 19 से 25 मई तक का समय आपके खर्चे थोड़े बढ़ सकते हैं ये खर्चे आपकी यातराओं में हो सकते हैं ये खर्चे आपकी स्वास्ते को लेकर हो सकते हैं 2 से 4 मई और 7 से 9 मई को आपको कहीं से धनलाब हो सकता है तो ये था आपके finance संबंदि चलिया आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आपके romance संबंदि ये समय कैसा रहेगा देखें जो लोग single हैं वो 2 से 6 मई और 25 से 27 मई के बीच किसी परकार के relationship में अरथात आप किसी परकार के प्रेम संबंद में पढ़ सकते हैं जो लोग relationship में हैं उनके लिए 20 मई के बाद का समय थोड़ा तनाव बढ़ा सकता है 10 मई तक का समय आपके लिए शुब समय रहेगा आपके रिष्टे मजबूत होंगे आपका ये किसी परकार का तनाव relationship को लेकर बना हुआ था वो 10 मई से पहले कम होता दिखाई देगा तो ये था आपके romance संबंदित कैसा रहेगा समय तो चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आपके परिवार संबंदिती समय कैसा रहेगा तो ये 16 मई के बाद का समय आपके विवाहिक जीवन में तनाव थोड़ा बढ़ा सकता है थोड़ा सहियम रखें एक से आठ मई के बाद का समय आपको अपनी work life को balance करने में थोड़ी समझ से आ सकती है जिसके कारण आपके विवाहिक जीवन में तनाव बढ़ता दिखाए देगा एक से आठ मई तक का समय आपके रिष्टे आपके पिता के साथ थोड़े तनाव पूर्ण हो सकते है 22 से 31 मई तक का समय आपकी मاتकी साथ संबंदों में तनाव बढ़ सकता है आपके घर में मान सिकता ना हो बढ़ने की संभावना बहुत अधिक है थोड़ा सतर करें तो ये था आपके परिवार सम्मंदित मई का महीना कैसा रहेगा चली आगे बढ़ते हैं बात करते हैं कि किस दिन किस रंग के वस्त धारन करने से आपको लाव हो सकता है और किस दिन आपको किस रंग के वस्त धारन नहीं करने हैं एक से दस मई के बाद का समय आप हरे रंग के वस्तरों से थोड़ा दूर रहे ना धारन करें आप इस महीने में पीले रंग के वस्त धारन कर सकते हैं इस महीने में यदि आप 2-5 मई और 25-27 मई को सफेद वस्त धारन करते हैं तो ये आपके लिए अत्यांत लापकारी रह सकते हैं चलिए आगे बरदें बात करते हूं महतपूर्ण उपायों की जिने मई के महीने में करने से आपको लाप राप्त होगा आप 23 मई को पराते 5 बच कर 26 मिनट से 7 बच कर 10 मिनट के बीच हरे रंग के वस्तर और कुछ दवाईयों का दान कोडियों के आश्रम में अवश्य करें आप 24 माई को पराते 5 बच कर 45 मिनट से शाम 6 बच कर 23 मिनट के बीच 200 ग्राम हल्दी और 72 मीटर पीले रंगे कपड़े का दान अवश्य करें आप परतेक शनिवार को 5 रुपे अत्वा 10 रुपे की सिक्के का दान किसी गरीब को अवश्य करें अत्वा किसी मंदिर में दान अवश्य करें आपने सिक्के का दान करना है काकस के नूट का दान नहीं करना आप रोल सूर्यास के बाद कुत्तों को अत्वा मश्यों को बोजन अवश्य करवाएं जिन जातकों का विवा नहीं हो पा रहा है हुए 13 माई और 27 माई को प्रदोश पुरत करना है इस दिन आप सूरह उद्य होने से पूर उठें सनान करें शिव मंदर जाएं महाँ बैटकर आपने 108 बार ओमन मश्युए मंदर का जापने करना है इस दिन आप शिव चालिसा पड़ें छोटी कन्या को बोजन किलाएं इससे आपकी मनुकामना पूर्ण होगी विवादी में जो भी अर्चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी तो ये थे वो महतवपूर्ण उपाएं जिने मई के महिने में करने से आपको लाप राप्त होगा तो ये था विर्शब लगन के जातकों के लिए मई 2022 के सर रहेगा शनिग्दीव आप सब इडियोगों पर अपना अशिरबाद बना कर रखें धन्यवाद